जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है सभी साथियों का Study Exam Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो साथियों, अपनी कंप्यूटर की क्लास चल रही थी राजस्थान पुलिस कांस्टेबल के लिए, पटवारी और ग्राम सेवक के लिए स्पेशल। काफ़ी महत्वपूर्ण क्लास होने वाली है। बहुत सारी क्लासें अपनी पहले भी हो चुकी है, आपने नहीं देखी है तो चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं और आनंद उठा सकते हैं। आज अपने राजस्थान पुलिस पटवारी ग्राम सेवक के लिए तीन अपने मेन टॉपिक जो अपन को कवर करने थे, तीन चैप्टर, जिसमें से सॉरी दस चैप्टर हमें पूरे कवर करने थे, जिसमें से हमने तीन चैप्टर पूरे कवर कर लिए हैं। तो इसी कड़ी में आगे बढ़ते हैं। बहुत सारे साथी लाइव जुड़ चुके हैं, सभी का स्वागत है। एक बार लाइक और शेयर कर दें। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है, ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा काम किए जाते हैं। आप इसका आंसर दें नीचे कमेंट बॉक्स में। इसका देखो, प्रोसेस मैनेजमेंट, सुरक्षा प्रबंधन, फाइल प्रबंधन या उपरोक्त सभी। तो ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा काम किए जाते हैं। कौन से काम करता है ऑपरेटिंग सिस्टम? बिल्कुल मैं कई बार बता चुका हूँ, प्रोसेस मैनेजमेंट, सुरक्षा का प्रबंधन, फाइल का प्रबंधन, और इसका राइट आंसर दे हो जाएगा उपरोक्त सभी। बिल्कुल इसका राइट आंसर दे हो जाएगा। बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर। डॉट डॉट तब होता है जब ऑपरेटिंग सिस्टम रैम में लोड होता है। टास्किंग, बूटिंग, कॉपिंग या डिबिंग। इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? ऑपरेटिंग सिस्टम रैम में लोड होता है तो इस रैम में क्या लोड होता है? देखो, बूटिंग तब होता है, बूटिंग कब होता है? इसका राइट आंसर बिल्कुल बे हो जाएगा बूटिंग। बूटिंग तब होता है जब ऑपरेटिंग सिस्टम रैम में लोड होता है। तो इसका राइट आंसर बिल्कुल बे बिल्कुल आपका करेक्ट है। यहाँ से देखो एग्जाम में एक प्रश्न निकलता है, इसका आप ध्यान रखना। कंप्यूटर सिस्टम को ऑन करना बूटिंग कहलाता है। अब आप पूछोगे सर बूटिंग क्या होता है, ये बूटिंग क्या है गुरुजी, ये कौन सी बूटी बूंटी है? तो ये बूंटी है कंप्यूटर को ऑन करना। ये इस बूंटी से कंप्यूटर क्या हो जाता है रे, ऑन हो जाता है गुरुजी। तो कंप्यूटर सिस्टम को ऑन करना बूटिंग कहलाता है। ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। बूटिंग के दौरान क्या होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम मेन मेमोरी में लोड होता है। तो ध्यान रखना, मेन मेमोरी में यानी कि बूटिंग के दौरान जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो मेन मेमोरी के अंदर क्या हो जाता है, लोड हो जाता है। बूटिंग दो प्रकार की है, ध्यान रखना। बूटिंग दो प्रकार की होती है। पहली होती है कोल्ड बूटिंग, आपने कई बार सुना होगा मेरे प्रश्नों में कोल्ड बूटिंग, और दूसरी होती है वार्म बूटिंग। कौन सी? वार्म बूटिंग। तो इसके अंदर कोल्ड बूटिंग क्या होती है गुरुजी? कोल्ड, अरे क्या होती है कोल्ड? जब किसी पावर को ऑफ यानी बंद, कंप्यूटर को ऑन करने की करते हैं तो ये प्रक्रिया कोल्ड बूटिंग कहलाती है। कोल्ड बूटिंग का मतलब है सीधा सीधा कि कंप्यूटर को ऑन करना, यानी किसी पावर को ऑफ, यानी कंप्यूटर को ऑन करते हैं, ऑन ऑफ करते हैं, तो ये प्रक्रिया कोल्ड बूटिंग कहलाती है। और वार्म बूटिंग क्या होती है? जब किसी पावर को ऑन यानी कंप्यूटर को रीस्टार्ट करते हैं, कंप्यूटर को क्या करते हैं, रीस्टार्ट करते हैं, तो ये प्रक्रिया वार्म बूटिंग कहलाती है। समझ गए, कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना वार्म बूटिंग, और जब किसी पावर को ऑफ या बंद करते हैं तो ये प्रक्रिया कोल्ड बूटिंग कहलाती है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखना।
अगला क्वेश्चन देखो, प्रश्न संख्या तीन, सिस्टम को बूटिंग करने का अभिप्राय है। सिस्टम को, कंप्यूटर सिस्टम को बूट यानी बूट करने का अभिप्राय क्या है? ये क्वेश्चन काफ़ी गजब का है, इसका आंसर आप नीचे कमेंट बॉक्स में दें, देखते हैं कितने विद्यार्थी राइट आंसर दे पाते हैं। बिल्कुल इसका राइट आंसर जो भी मित्र ए दे रहे हैं उन सभी का राइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम का मेन मेमोरी अर्थात रैम में लोड होना क्या कहलाता है? बूटिंग कहलाता है, ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या चार स्क्रीन पर आ चुका है। एक प्रोग्राम यानी एक कंप्यूटर प्रोग्राम जो सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में बदलता है क्या कहलाता है? एडिटर, चेंजर, कंपाइलर या कन्वर्टर। बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? एक कंप्यूटर प्रोग्राम जो सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में बदलता है ये क्या कहलाता है? कंपाइलर कहलाता है। इसका करेक्ट आंसर से बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला देखो, वह भाषा जिसे कंप्यूटर, वह भाषा जिसे कंप्यूटर बिना भाषा अनुवादक के समझता है क्या कहलाती है? कौन सी भाषा है जिसे कंप्यूटर बिना भाषा अनुवादक के समझ जाता है? अमेरिकन की भाषा, मशीनी भाषा, असेंबली भाषा या मानवीय भाषा? कौन सी भाषा है जिसका बिना अनुवाद के ही कंप्यूटर समझ जाता है? तो बिल्कुल आंसर आ चुका है, मेरे शेर और शेरनी लाइव जुड़ चुके हैं। एक बार दबाकर लाइक और शेयर ठोक दे इस क्लास को, इस बार धज्जियां उखाड़ देंगे एग्जाम की। बिल्कुल मशीनी भाषा बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मशीनी भाषा। कई विद्यार्थी मानवीय भाषा एग्जाम में करके आते हैं जो बिल्कुल गलत माना जाता है। ये लो मेरे शेरों, प्रथम उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा कौन सी है? स्टार लगाओ रे, क्यों गुरुजी? अरे कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, बार बार पूछा जाता है। प्रथम उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा कौन सी है? बेसिक, कोबोल, फोर्ट्रेन या पास्कल। बिल्कुल इन सभी की फुल फॉर्म का भी आपको पता होना जरूरी है। इन चारों में से कोई भी एग्जाम दे दो, एक ना एक फुल फॉर्म यानी इसका पूरा नाम पूछा जाता है, इसका, कोबाल का, पास्कल का, तो ये भी आप ध्यान रख लेना लाडलू, छाप लेना दिमाग में। गुरुजी इसका हमें कैसे याद रहेगा इनका फुल फॉर्म? मैं टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप में इनकी जितनी भी फुल फॉर्म है वो डाल दूंगा, अलग से डाल दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप का नाम यूट्यूब चैनल के नाम वाला सेम ही है, Study Exam Academy. लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी है, वहाँ पर आप जाना टेलीग्राम में और वहाँ पर आपको मिल जाएगा। बिल्कुल इसका राइट आंसर से हो जाएगा, प्रथम उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा फोर्ट्रन, बिल्कुल राइट इसका फोर्ट्रन यानी से हो जाएगा, से सभी का बिल्कुल करेक्ट है। कि गुरुजी इस फोर्ट्रन का पूरा नाम क्या होगा बता दो, इसका पूरा नाम एग्जाम में पूछा जाता है, हमें आता नहीं है, क्या करें, नहीं आता कोई बात नहीं। इसका पूरा नाम बिल्कुल सिंपल है, फॉर्मूला ट्रांसलेशन। क्या है? Formula translation.
फोर का फॉर्मूला, ट्रांसलेशन बिल्कुल शॉर्ट है रे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और वैसे आपको मैं टेलीग्राम ग्रुप में और डाल दूंगा, वहाँ से आप देख भी लेना लिखा हुआ। यहाँ पर गुरुजी इस बेसिक का पूरा नाम भी बता दो। अरे इस बेसिक का तो आपको बेसिक पता ही होगा, नहीं पता तो नहीं पता तो याद रख लो, beginners all purpose symbolic instruction code. वापस बताऊं, beginners all purpose symbolic instruction code, बिल्कुल आपको टेलीग्राम में पूरा नाम मिल जाएगा। अरे कुछ तो आप ही बताओ रहे नीचे कमेंट बॉक्स में। चलो आप इसका बता दो, पास्कल का, इसका पास्कल का बता दो। तो गुरुजी इस कोबाल का कौन बताएगा? कोबॉल की मैं बता देता हूँ पूरा नाम आपको, common business oriented language, common business oriented language. बिल्कुल इस पास्कल का आप बताओ नीचे कमेंट बॉक्स में। आगे बढ़ते हैं रे, अगला प्रश्न ये लो, मजा आ गया आज की क्लास धमाकेदार है। अरे कंप्यूटर की तो अपनी धमाकेदार ही होती है, पूरे हिंदुस्तान में ही प्रसिद्ध है Study Exam Academy की कंप्यूटर की क्लास। असेंबली भाषा को मशीनी भाषा में परिवर्तित करने हेतु प्रयुक्त होता है। अब कोई असेंबली भाषा है उसको किस में बदलना है रे? मशीनी भाषा में। तो किसका प्रयोग करोगे मेरे लाडलू? कंपाइलर, असेंबलर या इंटरप्रेटर या कन्वर्टर? गुरुजी इसका तो नहीं आ रहा। अरे आ रहा है क्या? आ रहा है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं, देखें क्या आंसर देते हो मेरे लाडलू। तो बिल्कुल असेंबलर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? असेंबलर बिल्कुल राइट है। अगला देखो, कंपाइलर का काम क्या है? ये प्रश्न पूछा गया कहीं एग्जाम में, कंपाइलर का क्या काम है रे? गुरुजी तुक्का मार दें, जो सबसे लंबी लाइन है आपका बताया हुआ है उसी पर तुक्का मार दिया करो। जब ऐसा लगे कि इसमें क्या हो सकता है तो सबसे लंबी लाइन होने का चांस 99% रहता है। तो ए बिल्कुल राइट है सभी का। कंपाइलर का कार्य होता है पूरे प्रोग्राम को पहले स्कैन करना, फिर मशीन कोड में उसका अनुवाद करना। बढ़ते हैं रे अगले क्वेश्चन की ओर। मैं क्लास लंबी नहीं लेना चाहता कि क्लास में प्रश्न तो सौ दो सौ ही मिले और क्लास बहुत लंबी हो जाए दस पंद्रह घंटे की, ऐसा काम हमें नहीं करना। छोटी सी क्लास में ही अधिक प्रश्न को हम कवर करेंगे। ये लो, कंपाइलर हाई लेवल प्रोग्राम को मशीनी भाषा में ट्रांसलेट करता है। उन हाई लेवल प्रोग्रामों को कहा जाता है software, source code, compile code या ऑब्जेक्ट कोड। यानी कंपाइलर हाई लेवल प्रोग्राम की भाषा को मशीनी भाषा में ट्रांसलेट करता है, उन हाई लेवल प्रोग्राम को क्या कहा जाता है? बिल्कुल उसको सोर्स कोड कहा जाता है। इसका राइट आंसर बिल्कुल बेस्ट सभी का करेक्ट है। अरे दबा के लाइक और शेयर ठोको रे, अभी लाइक नहीं किया है मज़ा नहीं आया। अगला देखो रे, नेक्स्ट, कंपाइलिंग क्रिएट होती है। कंपाइलिंग क्रिएट कहाँ पर होती है? प्रोग्राम बनाते समय, प्रोग्राम कॉपी करते समय, प्रोग्राम एग्जीक्यूट करते समय या प्रोग्राम के आउटपुट देखते समय। बिल्कुल इसका राइट आंसर दे हो जाएगा। बिल्कुल इसका राइट आंसर क्या होगा रे? से हो जाएगा। प्रोग्राम एग्जीक्यूट करते समय क्या होता है, इस समय कंपाइलिंग क्रिएट होती है। बिल्कुल कंपाइलिंग क्रिएट होती है। नेक्स्ट अगला देखो, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को कार्य करने का वातावरण उपलब्ध कौन कराता है? Utility software, punch card, system software या मेमोरी। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को कार्य करने का वातावरण कौन उपलब्ध करवाता है? क्या गजब का क्वेश्चन है। बिल्कुल सिस्टम सॉफ्टवेयर करवाता है। कौन करवाता है? सिस्टम सॉफ्टवेयर इसका राइट है। अगला देखो, निम्न में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है? कई बार बता चुका हूं, पिछली क्लास में मैंने इस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के बारे में सारी जानकारी आपको दी थी। कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है? M S Word, M S Excel, PowerPoint या विंडोज सेवन। बिल्कुल सिंपल है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में एम एस वर्ड भी है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल भी है, पावर पॉइंट भी है, लेकिन विंडोज सेवन नहीं है। इसका राइट आंसर दे हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा यूटिलिटी सॉफ्टवेयर नहीं है? मैं यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के आपको प्रकार बता चुका हूं, तो इनमें से कौन सा यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के प्रकार नहीं है? Backup software, antivirus, disk tools या वेब ब्राउजर। बिल्कुल इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर वेब ब्राउजर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Web browser. बाकी सभी इसके प्रकार है, बैकअप सॉफ्टवेयर, एंटीवायरस और डिस्क टूल्स। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है? ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है एंटीवायरस सॉफ्टवेयर वगैरह के। कौन सा? अवीरा, लाइव केयर, हैंग आउट या फोटोशॉप। बिल्कुल लाइव केयर कुछ विद्यार्थी बता रहे हैं कौन सा एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है, तो अवीरा। बिल्कुल अवीरा इसका राइट आंसर अवीरा। नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जिस प्रोग्राम की मदद से हार्डवेयर ठीक किया जाता है वह कहलाता है। हार्डवेयर ठीक किया जाता है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर मैं ऑलरेडी आपको परिभाषा कई बार बता चुका हूं, बताने की आवश्यकता है नहीं। जो विद्यार्थी पहले से जुड़े हुए हैं और नहीं जुड़े हुए हैं पहले वाली क्लास से देख लेना, मज़ा आ जाएगा आपको एग्जाम पास करने में। जिस प्रोग्राम की मदद से हार्डवेयर, बिल्कुल बिल्कुल राइट है, यूटिलिटीज, बिल्कुल यूटिलिटीज, बिल्कुल यूटिलिटीज सभी का राइट है। कंप्यूटर में सुरक्षा करती है, सिक्योरिटी कौन करती है? अरे कंप्यूटर में सुरक्षा करती है हार्डवेयर के पुराने, बिल्कुल हार्डवेयर के पुराने पड़ने से, सॉफ्टवेयर की त्रुटियों से, तंत्र के अनधिकृत अभिगमन से या उपरोक्त में से कोई नहीं। कंप्यूटर में सुरक्षा करती है तंत्र के अनधिकृत अभिगमन से, बिल्कुल इसका राइट आंसर से करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। निम्न में से कौन सा एक फाइल कंप्रेशन है? कौन सा एक फाइल कंप्रेशन है? बिल्कुल विनजीप, डोस, विंडोज या राडी। बिल्कुल इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फाइल कंप्रेशन, बिल्कुल विनजीप इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सी ए डी का पूर्ण रूप क्या है? C A D computer aided design, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो सी ए डी का पूरा नाम हो जाएगा कंप्यूटर एडेड डिजाइन। बिल्कुल यहाँ पर कंप्यूटर एप्लीकेशन डिजाइन मत कर देना लाडलू, गलत हो जाएगा। और अधिकतर विद्यार्थी कंप्यूटर एप्लीकेशन डिजाइन पर ही तुक्का मारते हैं, जो बिल्कुल गलत माना जाता है और फेल हो जाते हैं। ध्यान रखना, ऐड कर देना है कंप्यूटर में, क्या कर देना है, ऐड कर देना है। ये लो, वह सॉफ्टवेयर जो प्रयोगकर्ता की जानकारी के बिना उसकी गतिविधियों को ट्रैक करता है। जो जो प्रयोगकर्ता कौन होता है, जो प्रयोग कर रहा है, उसकी बिना जानकारी के गतिविधियों को ट्रैक करने वाला सॉफ्टवेयर है। वायरस, स्पाईवेयर, मालवेयर या वार्म। बिल्कुल सभी को पता है रे कंप्यूटर में क्या घुस गया रे, वायरस। तो वायरस तुक्का मारोगे क्या? नहीं मारेंगे गुरुजी वायरस तो बिल्कुल ही। तो कौन होता है? बिल्कुल इसका राइट आंसर आ चुका है स्पाईवेयर, बिल्कुल राइट है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्पाईवेयर। रुक करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम में, सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम में किसी प्रकार की त्रुटि क्या कहलाती है? स्टार लगाओ रे, क्यों गुरुजी ये प्रश्न पिछली बार पूछा गया। सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम में किसी भी प्रकार की कोई त्रुटि, त्रुटि का मतलब गलती कहलाती है। गलती, फॉल्ट, मिस्टेक या बग। बिल्कुल कंप्यूटर में सॉफ्टवेयर में किसी प्रकार की प्रोग्राम में यदि गलती हो जाती है तो उसे बग बोला जाता है। क्या बोला जाता है? बग बोला जाता है। इसको आप ध्यान रख लेना दोस्तों, ये छोटा सा प्रश्न है और बड़े एग्जाम में भी ये टपक जाता है, बड़े एग्जाम में भी ये टपक जाता है। अगला देखो रे 21, तर्क संगत त्रुटियों के विलोपन की प्रक्रिया को कहा जाता है। टेस्ट, पोस्ट, डिबिंग या इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल डिबगिंग, इसका राइट आंसर से हो जाएगा डिबगिंग। नेक्स्ट, अगला देखो रे, क्या किया जाना है कंप्यूटर को ये निर्देश देना क्या कहलाता है? कंप्यूटर को निर्देश देना क्या कहलाता है? बिल्कुल कमांड कहलाता है। क्या कहलाता है? कमांड कहलाता है। कंप्यूटर को कोई निर्देश देना यानी कि क्या कहलाता है लाडलू? कमांड, यानी कमांड देना। ध्यान रखना इसका भी, ये भी पूछा जाने वाला प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है, छोटा सा है लेकिन पूछा जाता है। ये लो, बटन पर मेन्यू होते हैं जो आमतौर पर प्रयुक्त कमांडों को जल्दी से एक्सेस करवा देते हैं। मेनू बार, टूल बार, विंडो या फाइल। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा मेनू बार। मेनू बार बटन पर मेन्यू होते हैं जो कि आमतौर पर प्रयुक्त कमांडों को जल्दी से एक्सेस करवा देते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन, सॉफ्टवेयर कोड में त्रुटियों को जांचने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? त्रुटि यानी गलती को जांचने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? काफ़ी अच्छा प्रश्न है, स्टार लगाओ, पूछा जाने वाला है। कंपाइलिंग, असेंबलिंग, डिबगिंग या इंटरप्रीटिंग। बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सॉफ्टवेयर में किसी प्रकार की कोई गलती हो जाती है उसको जांचने की प्रक्रिया डिबगिंग, बिल्कुल डिबगिंग कहलाती है। इसका राइट आंसर से हो जाएगा मेरे लाडलू। क्या हो जाएगा? से बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अरे नेक्स्ट, अगला question, dot base dot documents plus H T M L किसके उदाहरण है? यह सभी किसके उदाहरण है? ऑपरेटिंग सिस्टम के, म्यूजिक प्लेयर, ब्राउजर या इनमें से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर आ चुका है, बिल्कुल आ चुका है। बिल्कुल यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं, यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं लाडलू, उनमें क्या है, थोड़ी मिस्टेक है। ये सभी उदाहरण किसके हैं इसका ध्यान रखना, इनमें से कोई नहीं इसका आंसर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, ध्यान रखना। तो ये सब किसके उदाहरण हो जाएंगे ये आपको पता होना चाहिए। तो ये सभी उदाहरण है वो ध्यान रखना एक्सटेशन के, किसके? एक्सटेशन, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आपको समझ में आ गया होगा, इसका राइट आंसर दे हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आज की क्लास में इतने ही थे और आज मैं आपको एक फुल फॉर्म पूछता हूँ, इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा और आप यहाँ पर देख सकते हैं सारों के जितने भी प्रश्न हैं इनके आंसर सबसे नीचे आपको मिलेंगे पीडीएफ में। एक मैं फुल फॉर्म पूछता हूँ आपको, इसका आपको आंसर बताना है। ये क्वेश्चन है आपके लिए, F A T, F A T का पूरा नाम क्या है? ये क्लास खत्म होने के बाद इस वीडियो को आपको वापन, वापस ओपन करना है और फिर जो नीचे वाला कमेंट बॉक्स है उस कमेंट बॉक्स में आपको इसका आंसर देना है। एफ ए टी का पूरा नाम जो विद्यार्थी राइट बताएगा उसकी क्लास, कल की क्लास में उसका नाम अनाउंस किया जाएगा। एफ ए टी का पूरा नाम क्या होता है लिख लो। बिल्कुल चार ऑप्शन बता देता हूँ, लेकिन आप दे देना, कोई बात नहीं, इसका आंसर कल जरूर देना कमेंट बॉक्स में।